हेलो students, गुड मॉर्निंग बच्चों। आइए आपकी hindi Grammar की क्लास स्टार्ट करते हैं। hindi Grammar में आज मैं आपको एक स्टोरी पढ़ा रही हूँ, ठीक है, स्टोरी लेखन, ठीक है। जैसे मैंने आपको ऐसे लिखवाए थे, निबंध, पत्र लिखवाए थे, आज मैं आपको एक स्टोरी करा रही हूँ। स्टोरी में आपको फुल लर्न करने को ना देकर मैं आपको ये फिलअप्स में करा रही हूँ, ठीक है। ये आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे, ठीक है। तो स्टोरी का हमारा नेम है झूठा गडरिया, ये नेम है, ठीक है। चलो स्टोरी रीड करते हैं और जिनके नीचे मैंने अंडरलाइन करी है वहीं आप अंडरलाइन भी करेंगे, ठीक है। और अंडरलाइन का मीनिंग है कि पेपर में आपको मैं इसी तरीके से फिलअप में ये स्टोरी दूंगी, आपको वो फिल करनी है। हो सकता है मैं आपको पूरी स्टोरी ना दूं, मैं बीच में से आपको आ, कोई भी टेन वर्ड्स दे दूं, मतलब कहीं से भी यहाँ से स्टार्ट करूं यहीं फिनिश कर दूं, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको स्टोरी पूरी अच्छे से लर्न होनी चाहिए। चलो स्टोरी रीड करते हैं। एक गांव में एक गडरिया था। एक गांव में कौन था? एक गडरिया था। उसका नाम था रामू। वह रोज भेड़ें चराने जंगल जाया करता था। एक दिन रामू को एक शरारत सूझी, है ना, जैसे बच्चे उधम करते हैं ना, तो ऐसे उसके माइंड में एक शरारत आई। उसने गांव वालों को मूर्ख बनाने की बात सोची। उसने शोर मचाना शुरू किया, शेर आया, शेर आया, बचाओ बचाओ। गांव वालों ने रामू का शोर सुना। वे समझे कि रामू किसी मुसीबत में है। सब अपना काम छोड़ जंगल की ओर भागे। अगर किसी का शोर आता है तो सब उसे बचाने जाते हैं ना, तो सब गांव वाले उस जंगल की ओर भागे। किसी के हाथ में लाठी थी तो किसी के हाथ में भाला, मतलब एकदम बचाने जा रहे थे। उन्होंने सोचा ना शेर आ गया तो जो जिसके हाथ में जो मिला वो लेके चलता हुआ। जंगल पहुंचकर उन्होंने देखा कि शेर तो कहीं आसपास भी नहीं था। भेड़ें आराम से घास चर रही थी और रामू एक पेड़ के नीचे मस्ती से खड़ा था। गांव वाले ने पूछा, कहाँ है शेर? उनकी बात सुनकर रामू जोर जोर से हंसने लगा। गांव वाले समझ गए कि रामू ने उन्हें मूर्ख बनाया है, मूर्ख मतलब पागल बनाया है। वे उसे भला बुरा कहते हुए गांव लौट गई। भला बुरा मतलब ऐसे कहते हैं ना, कितना गंदा बच्चा है बताओ, वैसे ही शोर मचा रहा था इस तरीके से। अगले दिन वहां सचमुच एक शेर आ गया।
पहले दिन तो वो पागल बना रहा था, दूसरे दिन सचमुच वहां शेर आ गया, जहां रामू भेड़े चरा रहा था। शेर को देखते ही रामू का तो खून सूख गया। खून सूख गया मतलब वो एकदम डर गया कि अब क्या होगा। उसने फिर जोर से शोर मचाया, शेर आया, शेर आया, बचाओ बचाओ। गांव वालों ने उसकी आवाज सुनी, लेकिन कोई भी जंगल की ओर नहीं गया। क्यों नहीं गया ये पता है ना आपको? यस, क्योंकि उसने पहले दिन सबको पागल बनाया तो सबने सोचा ये तो वैसे ही चिल्लाता है। सब समझते रहे कि रामू उन्हें मूर्ख बनाने के लिए शोर मचा रहा है। कोई भी उसकी मदद को ना गया। शेर ने कई भेड़ों को मार डाला। उसने रामू को शोर मचाते देखा तो उसने उसे भी मार डाला और गहरे जंगल की ओर भाग गया, है ना। झूठ बोलने के कारण रामू अपनी भेड़ों और अपने प्राणों से हाथ धो बैठा। मतलब भेड़ भी मर गई और वो खुद भी मर गया। झूठ बोलने के वालों के साथ ऐसा ही होता है। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? झूठ बोलने वालों पर कोई विश्वास नहीं करता। मतलब अगर वो पहले दिन झूठ नहीं बोलता, गांव वालों को इस तरीके से उल्लू नहीं बनाता, इस तरीके से इकट्ठा करके वो हंसता नहीं, तो गांव वाले उसकी मदद के लिए आता, कोई भी आते उसकी मदद के लिए और वो बच जाता और उसकी भेड़ें भी बच जाती, है ना। लेकिन उसने पहले दिन सबको ऐसे मूर्ख बनाया तो फिर दूसरे दिन कोई भी वहां नहीं आया। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए, नहीं तो कोई भी हमारा विश्वास नहीं करता। ओके बच्चों, तो आपको क्या करना है, ये स्टोरी अपनी hindi Grammar की कॉपी में नोट डाउन करनी है। जिन वर्ड्स के नीचे मैंने अंडरलाइन कर रखी है वहां आप अंडरलाइन करेंगी, ठीक है। ये आपकी hindi Grammar की बुक में ही है, आप इसे बुक से नोट डाउन कर सकते हैं। अंडरलाइन आप देख लेना, जो मैं आपको वो इमेज भेजूंगी कि किस किस के नीचे मैम ने अंडरलाइन करवाई है। बुक से आप आसानी से उतार सकते हो पेज नंबर 85 पर, ठीक है बच्चों। हाँ, आज के लिए इतना ही। Thank you.